Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, ISRO की तरफ से ISRO assistant upper division clerk stenographer की वैकेंसी दी गई है, जो कि टोटल 526 पदों पर आ, निकाली गई है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है। ISRO में काम करना ही अपने आप को प्राउड फील कराना है। तो दोस्तों प्लीज़ इस वैकेंसी को मत छोड़िएगा और इसको फिल ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आवेदन फीस भी जो आपकी रखी गई है वो सौ रुपये रखी गई है। योग्यता जो मांगी गई है वो बैचलर डिग्री की है। सभी state के लोग apply कर सकते हैं और कई हर state में आपको प्लेसेस दिए गए हैं जहाँ के लिए आप apply कर सकते हैं, उसके हिसाब से पोस्ट भी दी गई है। तो दोस्तों इसके बारे में डिटेल जानकारी आगे बात करते हैं इसके नोटिफिकेशन के साथ। इसका नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम लिंक दिया रहेगा, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जिन्होंने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आइए चलते हैं, आपको दिखाते हैं फाइनल नोटिफिकेशन जो इसका है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है ISRO का नोटिफिकेशन, अंतरिक्ष विभाग भारत सरकार की तरफ से, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसको ISRO बोला गया है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके अकॉर्डिंग जो आपको वैकेंसीज मिलेंगी ये क्षेत्र वाइज दिया गया है, किस जोन में कितनी वैकेंसीज हैं और किस पद पे। तो असिस्टेंट की आप देख सकते हैं दोस्तों अहमदाबाद में। अब इस तरह से बताने में बहुत लेट होगा, तो आप लोग नोटिफिकेशन से इसको देख सकते हैं। टोटल जो वैकेंसीज हैं वो 150 हैं जो यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है, जनरल की, और 90 वैकेंसीज हैं ओबीसी की, सेम एससी और एसटी की, और टोटल वैकेंसीज 47 और 18 है। तो इस हिसाब से आपको कुल पद यहाँ पे दिख जाएंगे और ये जोन वाइज है कि जो हर कित, किस जोन में कितनी वैकेंसीज हैं, ठीक है दोस्तों। अब सेम आप देख सकते हैं पोस्ट नंबर टू कनिष्ठ वैयक्तिक सहायक, जिसको जूनियर पर्सनल असिस्टेंट बोला गया है, उसकी भी वैकेंसीज यहाँ पे जोन वाइज दी गई है। उसके बाद तीसरा जो पद रखा गया है वो upper division clerk का रखा गया है, अवर श्रेणी लिपिक की, तो उसकी भी वैकेंसीज दी गई हैं, बेंगलोर में है उसकी वैकेंसीज, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद का जो फोर्थ नंबर पोस्ट है वो आशुलिपिक का है, जिसको stenographer बोलते हैं, तो वो भी बेंगलोर में है और कुल पद भी दिए गए हैं। <coughs> सॉरी। उसके बाद पांचवी जो पोस्ट है वो अंतरिक्ष विभाग के अधीन स्वायत्त संस्थानों में भरने हेतु सहायक, तो assistant for filling up to up at autonomous institutions under department of space. तो इतने सारे इसमें पोस्ट हैं जो आपको सुटेबल रहे, आप इसमें भर सकते हैं। जहाँ तक कि जो जनरल कैंडिडेट हैं, जनरल मीन्स कि जिनके पास जनरल डिग्री है, वो बैचलर डिग्री है, वो खास करके अगर कोई स्पेशलाइज्ड इंफॉर्मेशन या स्पेशलाइज्ड डिग्री नहीं है तो आप कम से कम क्लर्क का, असिस्टेंट का तो भर ही सकते हैं और इसमें अच्छी पोस्ट है तो आप लोग प्लीज़ इसको ज़रूर भरिएगा। आगे देखते हैं जो योग्यता मांगी गई है वो सहायक या अवर श्रेणी लिपिक की, जिसको असिस्टेंट या upper division clerk बोला जाता है, उसके लिए है। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा घोषित <coughs> सॉरी न्यूनतम साठ परसेंट अंकों या दस बिंदु पैमाने पर सिक्स पॉइंट थ्री टू के सी जी पी ए के साथ स्नातक होना चाहिए। इस पूर्व आवश्यक शर्त के साथ कि स्नातक विश्वविद्यालय द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम की अवधि के अंदर पूरा किया गया हो। मतलब अगर बीटेक की डिग्री चार साल है तो आप चार साल के अंदर ही, चार साल में ही उसको पूरे किए रहें, यानी कि आप पाँच साल में पूरे किए रहें, तभी आप एलिजिबल हैं। दूसरा साठ परसेंट होना चाहिए। ऐसे ही इसमें कनिष्ठ वैयक्तिक सहायक का सेम है कि इसमें भी बैचलर होना चाहिए। दूसरा इसमें एंड भी लगाया है, कंप्यूटर पर कार्य करने में निपुणता होनी चाहिए, आपकी जो प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए वो कंप्यूटर में होनी चाहिए, ठीक है। सेम आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपका कंप्यूटर जो है वो मान्य है, यही आपका इसमें दिया गया है। कंप्यूटर आपको आना चाहिए। आयु सीमा जो रखी गई है मैक्सिमम आपकी अट्ठाईस वर्ष रखी गई है, ठीक है, जिनमें ओबीसी की इकतीस वर्ष है और तैंतीस साल है एस सी एस टी के लिए, जनरल के लिए अट्ठाईस। जो दिव्यांग पर्सन है उनका चालीस परसेंट आरक्षण दिया गया है इसमें। दूसरा, आवेदन की अवधि जो है आपकी वो बीस दिसंबर से लेके नौ जनवरी के बीच में आप apply कर सकते हैं। तो इसकी आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है वो नौ जनवरी दो हज़ार तेईस है। बाकी ये आवेदन का प्रारूप दिया गया है, आप कैसे apply करेंगे, आपको एप्लीकेशन फ़ी सौ रुपये ही इसमें जमा करना है। दोस्तों अब बात करते हैं परीक्षा की। तो पद संख्या एक, तीन एवं पाँच के लिए जो है वो लिखित परीक्षा होगी, 120 मिनटों की अवधि होगी, ठीक है। उसमें आपके 120 मिनट में दो घंटे का पेपर होगा। सेम आप देख सकते हैं यहाँ पे दो चार छः के लिए भी, और अनारक्षित श्रेणी के लिए 50 परसेंट अंक जो है वो लाना अनिवार्य रहेगा, इससे नीचे उनकी मेरिट ही नहीं ली जाएगी। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। स्किल टेस्ट के बाद आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा। उसी में उत्तीर्ण होने का मानदंड ये है कि आपको अनारक्षित श्रेणी के लिए सिक्सटी परसेंट अंक लाना ज़रूरी ही है टोटल में, और इस हिसाब से आप जो है इसमें लिए जाएंगे। तो आपको ये मान के चलना है सिक्सटी परसेंट अंक आना चाहिए आपका।
बाकी वेतन भत्ते आप देख रहे हैं, प्रतिमाह न्यूनतम पच्चीस हज़ार पाँच सौ का मूल वेतन दिया जाएगा। ठीक है, तो मूल वेतन मतलब ये है कि आपकी सैलरी और भी ज़्यादा होगी, बट ये मूल वेतन जो रहेगा इससे कम नहीं रहेगा। बाकी टी ए डी ए भी दिया जाएगा आपको। तो ये वैकेंसी बहुत अच्छी है। बाकी अगर कोई और जानकारी चाहिए तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। दोस्तों थोड़ा सा जुकाम है इसलिए ज़्यादा बोल नहीं पा रहा हूँ मैं, क्योंकि खांसी आ रही है, तो इसकी वजह से जल्दी से इसको मैंने आपको बता दिया है। और भी कोई जानकारी आपको चाहिए तो इसको जाके टेलीग्राम लिंक से डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसको apply करने की अंतिम तिथि है नौ जनवरी 2023 और <coughs> पेमेंट की लास्ट डेट है ग्यारह जनवरी 2023। ओके दोस्तों, bye, good night, thank you.